और ये देखने में जो है काफ़ी ज़्यादा सही लग रहे हैं, तो ये अपने ZOO की जो है मेन अट्रैक्शन बन सकते हैं यहाँ की। तो DINOSAUR के अलावा भी काफ़ी सारे ANIMALS हैं जो EXTINCT हुए थे। काफ़ी टाइम से मैं जो है ZOO वाला गेम खेल रहा हूँ और मैंने वहाँ पे दो तीन ZOO बनाए हैं, बट आज जो मैं ZOO बनाने जा रहा हूँ ये बिल्कुल डिफरेंट तरीके का ZOO है। इसमें कोई नॉर्मल एनिमल नहीं रहने वाला, इसमें सारे के सारे डायनासोर्स रहने वाले हैं और डिफरेंट डिफरेंट तरीके के DINOSAUR इसके अंदर रहने वाले हैं। और इस गेम का नाम है PREHISTORIC KINGDOM और आज ये इस गेम का पहला एपिसोड है। तो यहाँ पे जो है एक नया ZOO बनाना है और अभी मैं लोकेशन चूज कर रहा हूँ स्पेन की, और यहाँ पे तीन लोकेशन है, एक यूके की है, एक कोस्टारिका की है और एक स्पेन की है। तो मैं स्पेन की यूज़ कर रहा हूँ और बाकी यहाँ पे ये पहला ZOO है तो इसलिए जो है यहाँ पे सब कुछ नॉर्मल रहने देते हैं और इसका जो है चैलेंज स्टार्ट करते हैं। और अभी जो है यहाँ पे बस बेसिक स्ट्रक्चर मिला है मुझे ZOO के अंदर, मतलब एक ये एंट्रेंस मिली है और सेम ऐसा ही प्लेनेट ZOO में मिला था कि एक बस एंट्रेंस मिली थी जहाँ से अपने GUEST यहाँ पे आ सकते हैं। और इधर एंट्रेंस पे ये DINOSAUR तो काफ़ी अच्छा लगा रखा है और इधर यहाँ पे PREHISTORIC KINGDOM लिखा हुआ है। ये ऊपर जाने के लिए स्टेयर्स हैं बट ये भी अधूरी हैं, यहाँ पे तो कुछ ऐसा है नहीं अभी। और इधर से जो है ये बिल्डिंग भी मुझे अधूरी सी लग रही है, बट इसके अंदर यहाँ पे जो है स्टेयर्स वगैरह है, मतलब यहाँ से GUEST अंदर आ सकते हैं और फिर यहाँ से अपने ZOO की एंट्री होएगी। और इससे आगे जो है सारा का सारा जो मुझे डेवलप करना है। और यहाँ पे एरिया तो काफ़ी ज़्यादा सही है और यहाँ पे काफ़ी सारा पानी भी है बीच बीच में, और ये पानी तो वैसे काफ़ी ज़्यादा क्लियर लग रहा है, अंदर से भी पानी काफ़ी ज़्यादा क्लियर है। और ये पूरा का पूरा अच्छा खासा ग्रीन फॉरेस्ट है, मतलब ऐसा नहीं है कि डेजर्ट वगैरह है। ये सारे ट्री भी जो है काफ़ी सही हैं, यहाँ पे इन ट्रीज़ को ही मैं यूज़ कर लूँगा HABITAT के अंदर। और ट्री भी जो है डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के हैं। तो अभी सबसे पहले इस ZOO को स्टार्ट करने के लिए जो है मुझे यहाँ पे एक तो रास्ता बनाना पड़ेगा, यहाँ से रास्ता स्टार्ट करना है। और अभी देखते हैं कि बेसिकली कौन कौन सी बिल्डिंग लगानी है। और वैसे एक तो रास्ता यहाँ पे ऊपर की तरफ भी जा रहा है, बट अपनी ZOO की बाउंड्री यहाँ तक है और इधर की साइड बाउंड्री यहाँ पे यहाँ तक है। तो ये ZOO का जो है एरिया काफ़ी बड़ा है, वैसे वहाँ सामने माउंटेन तक है। तो अभी सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करना शुरू करता हूँ। और पीछे यहाँ पे सी भी है, तो यहाँ पे लोकेशन तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। बाकी यहाँ पे DINOSAUR अभी आ जाएंगे बड़े बड़े, तो उन DINOSAUR से जो है यहाँ पे अपना ZOO काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। और ये थोड़ा डिफरेंट तरीके का ZOO रहने वाला है। अभी सबसे पहले यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं कि यहाँ पे रास्ता कौन सा लगाना है। तो रास्ता यहाँ से आ जाएगा। और अभी इनिशियली मुझे जो है फाइव मिलियन डॉलर की फंडिंग मिली है, तो फाइव मिलियन डॉलर की फंडिंग तो शायद काफ़ी सही रहेगी। इतने में तो मैं इस ZOO को अच्छे से डेवलप कर लूँगा। बाकी पता नहीं, कई बार जो है काफ़ी ज़्यादा महंगा महंगा सामान भी आता है और अपना ZOO फेल होने में टाइम भी नहीं लगता। बट ऐसा अब होगा नहीं, क्योंकि अब ZOO को चलाने का काफ़ी अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो चुका है। तो अब ZOO को तो मैं इतनी जल्दी फेल होने दूंगा नहीं। और यहाँ पे ये जो रास्ते हैं इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। ये स्टोन का है, ये नेचुरल है। अगर नेचुरल में लगा के देखूँ, एक बार बना के देखता हूँ नेचुरल है कैसा। पहले थोड़ा सा रास्ता बना लेता हूँ। ये नेचुरल, नेचुरल तो नहीं है, ये तो स्टोन वाला लग रहा है। और वुड वाला यहाँ पे लगाऊँ तो वुड वाले का देख लेते हैं। वुड वाला नहीं, वुड वाला उतना खास नहीं लग रहा, वुड वाला रहने देता हूँ। और ये स्टोन वाला, नहीं, ये भी इतना अच्छा नहीं लग रहा। तो एक काम करता हूँ, नेचुरल वाला ही लगा देता हूँ, इन सारों को हटा देता हूँ। और इस रास्ते की विड्थ ना मैक्सिमम मैं टेन मीटर कर सकता हूँ, तो मैक्सिमम ही रखता हूँ। ये तो मेन रास्ता है, जितना बड़ा होगा उतना बेटर होगा। यहाँ तक लगा दिया और अभी इससे आगे यहाँ पे ये वाले पेड़ मुझे हटाने पड़ेंगे। यहाँ से रास्ता नॉर्मली शायद निकलेगा नहीं है, निकल जाएगा, निकल तो रहा है। तो यहाँ से अभी रास्ता ले आता हूँ, उसके बाद पेड़ ये बाद में हटा लूँगा। तो अभी यहाँ तक तो जो है पहला बेसिक रास्ता आ गया है इधर तक, और इधर से जो है मेरे को एक रास्ता इधर की साइड लेके जाना है। और यहाँ पे जो है अपनी मैनेजमेंट वाली बिल्डिंग लगाऊंगा और इधर एक दो रेस्टोरेंट लगा दूंगा और बाकी यहाँ से जो है मैं HABITAT बनाना शुरू करूंगा। और जैसे जैसे आगे रास्ता बढ़ता रहेगा मैं और फैसिलिटीज़ वहाँ पे लगाता रहूँगा। बट अभी फ़िलहाल सबसे पहले यहाँ से एक रास्ता मैं इधर साइड में लेके जाऊँ, इधर की साइड थोड़ा साइड में जाके यहाँ पे बनाऊँगा। तो अभी सबसे पहले मुझे जो एनिमल नर्सरी लगानी है, तो एनिमल नर्सरी के लिए ये वाली लोकेशन परफेक्ट है और इसकी बिल्डिंग जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। और इसी बिल्डिंग के अंदर सारा का सारा जो है एनिमल केयर का काम होने वाला है और ANIMALS वगैरह भी जो है इसके अंदर से ही अपने PARK में आने वाले हैं। और इधर यहाँ पे अंदर क्या है, तो इधर यहाँ पे एनिमल को अंदर ले जाने के लिए जगह होगी और यहाँ से एक रास्ता है और फिर अंदर ये दूसरा रास्ता है। और इधर की साइड यहाँ पे ये कोई टावर वगैरह लगा हुआ है कम्युनिकेशन के लिए। और यहाँ पे जो है DINOSAUR ऐसे नॉर्मली नहीं आते। अभी मैं नर्सरी मेन्यू ओपन करूँ तो यहाँ पे जो है इनिशियली अभी जिन डायनासोर्स पे RESEARCH हो रखी है, जैसे ये वाला DINOSAUR है DRYOSAURUS, तो DRYOSAURUS जो है मुझे यहाँ पे लैब में क्रिएट करना पड़ेगा और लैब में इसे डेवलप किया जाता है RESEARCH करने के बाद। और RESEARCH करने के लिए जगह जगह डिगिंग करनी पड़ती है, वहाँ से जो इनके REMAINS निकलते हैं डायनासोर्स के, वहाँ से RESEARCH करके तो साइंटिस्ट पता करते हैं कि एग्जैक्ट ये वाला DINOSAUR कैसा था और फिर वैसे DINOSAUR को डेवलप करते हैं उसके जो REMAINS हैं उनका यूज़ करके। तो अभी जैसे इस वाले DINOSAUR के ऊपर RESEARCH हो रखी है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसके ना जो है एक तो मेल वाला बनवा लेता हूँ और एक फीमेल वाला बनवा लेता हूँ। वैसे ना ज़्यादा कर देता हूँ, चार फीमेल कर देता हूँ और चार ही मेल कर देता हूँ। तो मैंने पाँच पाँच कर दिए, पाँच मेल हो गए और पाँच फीमेल हो गए। तो अभी जो है ये वाला DINOSAUR लैब में क्रिएट हो रहा है, इतने मैं यहाँ पे ना इन वाले डायनासोर्स के लिए जो है एक HABITAT बना लेता हूँ। और पहला HABITAT मैं सोचता हूँ कि पहला HABITAT यहाँ पे एंट्रेंस के पास ही होना चाहिए, जिससे कि अपने GUEST को जो है एंट्री करते कोई ना कोई DINOSAUR दिख जाए। और अभी सबसे पहले यहाँ पे फैंस लगाना शुरू करता हूँ। और फैंस मैं जो है आगे की साइड तो ग्लास वाली यूज़ करने वाला हूँ, ग्लास ये बड़े वाला यूज़ करूँगा। ये 2.5 मीटर है, ये 4 मीटर है। 4 मीटर वाला ग्लास की वॉल बना देते हैं। ये इधर से लेके जाऊंगा और थोड़ा बड़ा रखूंगा इस वाले को मैं ना। तो मैंने यहाँ पे बाउंड्री कर दी है और HABITAT बना दिया है बेसिक ग्लास से। और इस ग्लास की हाइट जो है 4 मीटर है। बाकी एक बार यहाँ पे पहले भेज के देख लेते हैं, अपने DINOSAUR यहाँ पे रेडी हो चुके हैं। और फिर जो है इनके HABITAT में काफ़ी सारी चीज़ें मुझे लगानी पड़ेंगी, मतलब इनके खाने का इंतजाम करना पड़ेगा, इनके पानी का इंतजाम करना पड़ेगा, इनके लिए रहने की जगह देखनी पड़ेगी। और ये हो गए 5 6 7 8 9 और ये 10, 10 के 10 आ गए यहाँ पे। और ये जो है देखने में तो मेरे को लग रहा है नॉर्मल से हैं कि ज़्यादा तोड़फोड़ मचाएंगे नहीं। अभी तो ये काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं, बाकी देख लेता हूँ इनके HABITAT में इन्हें क्या क्या चाहिए। पहले तो जो है इनका खाने का इंतजाम कर देता हूँ। और इनके HABITAT में वैसे यहाँ पानी भी है, अगर अगर इन्हें पानी पसंद होगा तो पानी में ये चले जाएंगे और नहीं होगा और पानी की रिक्वायरमेंट इतनी ज़्यादा नहीं है इनके लिए, तो मैं जो है पानी यहाँ से हटा दूंगा।
अभी सबसे पहले लगाना है एनिमल केयर में इनके लिए यहाँ पे रुकने की जगह, बट रुकने की जगह मतलब जहाँ पे ये सो सकें, ये बेडिंग लगानी है। बेडिंग लगाने से पहले मैं सोच रहा हूँ इनके लिए कोई शेल्टर भी लगा दूँ। आ, इस तरह का शेल्टर नहीं, इस तरह का तो नहीं, इस तरह का लगा देता हूँ, ये हैच वाला लगा देता हूँ, ये वाला ज़्यादा ठीक लगेगा। और ये थोड़ा पीछे की तरफ लगाता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे सही है। और इसमें बेडिंग पहले से लगी हुई आई है, इसमें बेडिंग तो मुझे लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस इनके खाने का यहाँ पे नोटिफिकेशन आने लग गया है। और एक तो आके यहाँ पे सो भी गया है, ये सही नहीं है क्या? हाँ इसका थोड़ा सा वेलफेयर ठीक नहीं है, तो अभी जल्दी से यहाँ पे खाने का लगा दूँ, ये पहले से ही भूखा आया है। ये वाला फीडर है, ये फीडर यहाँ पे लगा देता हूँ और इसमें टाइम टाइम में खाना रिफिल करता रहूँगा। तो बाकी यहाँ पे जो है घास काफ़ी ज़्यादा हो रही है, ये वाली घास की शायद इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है। एक बार HABITAT में देख लेता हूँ क्या क्या चाहिए। HABITAT में जो है फॉरेस्ट सिक्सटी टू परसेंट है, वाटर ट्वेंटी सिक्स परसेंट है। और अभी शेल्टर स्पेस यहाँ पे शो नहीं कर रहा, तो शेल्टर का अभी थोड़ी देर में शायद अपडेट हो जाएगा। शेल्टर मैंने यहाँ बना तो दिया है, ये शेल्टर की तरफ आने भी लग गए हैं। बाकी मैं यहाँ से घास हटाऊँ, मुझे लग नहीं रहा कि इन्हें जो है घास चाहिए यहाँ पे, तो घास हटा के ना मैं यहाँ पे नॉर्मल ज़मीन कर देता हूँ, ऐसी मिट्टी वाली। ये क्ले यहाँ पे मैंने लगा दिया है और सारे में क्ले से ही कर देता हूँ यहाँ पे, इधर सारे में क्ले हो जाएगी। और क्ले होके यहाँ पे ठीक लग रहा है, ये क्ले सही है कि ये खाना खाने आ रहे हैं। ये वाला तो भूखा था, इसका वेलफेयर पहले ही कम था। क्या हुआ, ये खाना खाएगा भी या नहीं खाएगा? तो इसने खाना नहीं खाया, ये आगे की तरफ निकल गया। तो अभी मैंने यहाँ पे ये वाली नर्सरी तो लगा दी और ये वाली नर्सरी काम कर भी रही है। और वैसे इस पर सोलर पैनल ऊपर लगे हुए हैं, पर सोलर पैनल से जो है ना इसकी पावर की डिमांड पूरी हो नहीं रही है। यहाँ पे जो है पावर के लिए मुझे थोड़ा सा कुछ और लगाना पड़ेगा। और पावर के लिए दूसरी ऑप्शन वही होती है विंड मिल वाली। और यहाँ पे देख लेता हूँ कि विंड मिल अवेलेबल है भी या नहीं है। वैसे हाँ अवेलेबल तो है, दो ही चीज़ें अवेलेबल हैं, एक तो सोलर पैनल है और एक विंड मिल है। और बाकी बाद में शायद इनके दूसरे मॉडल भी जो है अनलॉक हो जाएंगे। और ये विंड मिल ना मैं पीछे की तरफ लगा देता हूँ, यहाँ पे दिखेगी भी नहीं, इधर की साइड ठीक रहेगी। और इस विंड मिल से जो है रात के टाइम पावर मिलती रहेगी। तीन विंड मिल लगा देता हूँ, तीन सफिशिएंट रहेंगी, या फिर एक काम करता हूँ पहले ही जो है ज़्यादा ही लगा देता हूँ, तो छः लगा दी। छः विंड मिल जो है यहाँ पे इजीली रात को इसको पावर दे देंगी। वैसे ये नर्सरी जो है अभी तो इतनी ज़्यादा यूज़ में नहीं आ रही, बाकी अभी यहाँ पे काफ़ी सारे DINOSAUR बाद में क्रिएट करने होंगे तो तब यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा ये यूज़ में आएगी। और ये यहाँ पे अपने PARK में विजिटर्स आ चुके हैं और ये काफ़ी सारे हैं। और ये जो DINOSAUR हैं ये ज़मीन से क्या खाने में लगे हुए हैं, ये चिड़ियाओं की तरह दाने चुग रहे हैं शायद। और ये वाला फीडर इन्होंने एक बार खाली कर लिया था, ये मैंने जो है दोबारा भरा है इसके अंदर। और ये इन्होंने यहाँ पे गोबर तो अलग तरीके का ही किया है, ये भी जो है साफ़ कराना पड़ेगा अभी। बाकी GUEST यहाँ पे काफ़ी सारे आ गए हैं, तो कुछ मैं GUEST के लिए जो है फैसिलिटी भी लगा देता हूँ। इधर की साइड तो मैं कुछ थोड़ा डेकोरेशन करने की सोच रहा हूँ, तो काफ़ी सारी चीज़ें जो है PARK के डेकोरेशन के लिए पहले से अवेलेबल है। जैसे बढ़िया सा यहाँ पे बैठने की जगह, इसे लगाता हूँ पहले तो मैं यहाँ पे एंट्रेंस के पास ही। यहाँ पे जो है एक DINOSAUR भी है और बैठने का एरिया भी है।
ये लगा दिया। तो इसमें जो है जगह काफ़ी सारी है बैठने के लिए, काफ़ी सारे बेंच लगे हुए हैं और यहाँ पे ये लाइटें हैं और इधर शायद कुछ लिखने वगैरह के लिए। और यहाँ पे एक DINOSAUR लगा हुआ है और DINOSAUR का ये छोटा सा बच्चा है और इधर की साइड भी ऐसी ही सेम टू सेम है। तो एक तो मैंने ये लगा दिया और बाकी इसके अलावा देखते हैं चीज़ें क्या क्या अवेलेबल हैं। अभी तो काफ़ी सारी चीज़ें लगानी पड़ेंगी। उसके अलावा जो है ना एक ये भी DINOSAUR वाला स्टैचू है या फिर एक ये वाला है, इसको मैं प्लेस करता हूँ कहीं यहाँ पे इधर की साइड, ये यहाँ पे ठीक रहेगा। तो ये भी जो है सही लग रहा है। और अब जो है GUEST फैसिलिटीज़ में देख लेते हैं कि GUEST के लिए जो है क्या क्या फैसिलिटी चाहिए। GUEST के लिए सबसे पहले तो जो है बाथरूम चाहिए। बाथरूम जो है एक ये छोटे वाला है, ये काफ़ी ज़्यादा छोटा है, और एक ये बड़े वाला है। बड़े वाले की एंट्रेंस, एंट्रेंस तो इधर से ही है। और ये क्या चीज़ें हैं, ये कियोस्क है यहाँ पे, ये भी शॉपिंग का है, ये वेंडिंग मशीन है, और ये बाथरूम एक लार्ज वाला भी है। तो ये लार्ज वाला बाथरूम जो है ना ये लगाता हूँ, ये थोड़ा बेटर लगेगा, देखने में भी ठीक लग रहा है। और इसे थोड़ा सा मैं लगाता हूँ, इधर की साइड लगा देता हूँ, यहाँ पे ठीक रहेगा। यहाँ पे एक बाथरूम लगा दिया और उसके अंदर जो है घास आ गई है थोड़ी सी, ये घास मुझे हटानी पड़ेगी। तो यहाँ से पूरी घास रिमूव करनी है इधर से, बस ये साफ़ हो गया। घास जो है अंदर की तरफ आई थी, घास काफ़ी ज़्यादा बड़ी थी और यहाँ पे भी वैसे थोड़ी सी घास ये अंदर की तरफ आ रही है, इसे भी जो है साफ़ कर देता हूँ। तो ये दोनों काम तो हो गए। और बाकी अब और देखते हैं और GUEST फैसिलिटी कौन कौन सी है। और GUEST फैसिलिटीज़ में यहाँ पे जो है ये एक बर्गर वाली शॉप है, बर्गर वाली शॉप यहाँ लगाता हूँ। और एक कोई कॉफ़ी वगैरह की या फिर ड्रिंक्स वगैरह की देख लेता हूँ। एक टी वाली है, एक फास्ट फूड की है। तो ये टी वाला है, ये T Rex cafe, T Rex cafe लगा देता हूँ। TREX CAFE नाम भी काफ़ी अच्छा है इसका। TREX जो है DINOSAUR होता है तो उसके नाम से जो है TREX CAFE नाम रखा हुआ है। तो ये तो काफ़ी बड़ा है TREX CAFE जो है, और इसमें भी घास अंदर घुसाई है तो इसकी भी घास मुझे हटानी पड़ेगी। अंदर की तरफ देख लूँ, अंदर भी घास आ गई है क्या? अंदर भी यहाँ पे थोड़ी सी घास है, इधर भी घास है। और अभी यहाँ पे कोई वेंडर वगैरह तो आया नहीं है। वेंडर्स का भी देखना पड़ेगा कि मुझे हायर करने पड़ेंगे या फिर खुद से आ जाएंगे। और अंदर सारे में ही जो है घास आ गई है। चलो घास तो सारे में हट गई। और अंदर जगह तो काफ़ी सही है बैठने के लिए। अंदर से जो है व्यू भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है इसका। अभी मुझे लगता है इनिशियली इतनी फैसिलिटीज़ काफ़ी हैं GUEST के लिए, क्योंकि अभी इन फैसिलिटीज़ को थोड़ा ढंग से ला लूँ, उसके बाद और फैसिलिटीज़ लगाऊंगा। अभी क्या करता हूँ, अभी और डायनासोर्स मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ जो अवेलेबल हो रहे हैं, और उन डायनासोर्स को मैं क्रिएट करने पे लगा देता हूँ। और उसके अलावा जो है यहाँ पे एक HABITAT अभी और बना लेता हूँ। तो अभी जो है देख लेते हैं कौन कौन से डायनासोर्स अवेलेबल हैं जो मैं क्रिएट कर सकता हूँ। ज़्यादा नहीं है, चार ही तरह के हैं। एक तो मैंने ये DRYOSAURUS जो है क्रिएट कर ही लिया है, उसके बाद ये जो है PSITTACOSAURUS है, और ये जो है NASUTOCERATOPS है, और ये वाला जो है ये COELODONTA है। COELODONTA जो है ये काफ़ी सही लग रहा है। ये तो DINOSAUR है या फिर ये HIPPO की तरह लग रहा है कुछ कुछ। इसको क्रिएट करता हूँ, ये थोड़ा डिफरेंट सा लग रहा है। और इसमें मैं कर लेता हूँ, इसमें भी जो है पाँच मेल और पाँच फीमेल, तो दस ये भी हो गए, क्योंकि HABITAT काफ़ी बड़े बड़े रहेंगे तो उनमें जो है काफ़ी सारे रहने चाहिए। और ये PSITTACOSAURUS है, PSITTACOSAURUS तो इतना कोई खास नहीं लग रहा है, तो नॉर्मल DINOSAUR की तरह लग रहा है। और इसको देख लेता हूँ, इस वाले को, इसका नाम है NASUTOCERATOPS. और एक तो इनके नाम इतने कंफ्यूजिंग है, इतना डिफरेंट डिफरेंट नाम है, कोई सिंपल नाम भी तो दे सकते थे इनको, तो इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नाम दिया हुआ है। जैसे इसका नाम NASUTOCERATOPS, मतलब ऐसा लगता है तीन चार नाम को मिला के एक नाम बनाया हुआ है। बाकी इसको क्रिएट करने पे लगाता हूँ, इसमें जो है ओ अपना बैलेंस कम पड़ने लग गया है, अभी सिर्फ एक ही बन पाएगा ये, तो एक ही बन पाएगा तो अभी ऐसा करते हैं एक ही बना लेते हैं। एक मेल इसमें क्रिएट करने पे लगा दिया। बाकी अभी जो है विजिटर्स तो आ ही रहे हैं, तो यहाँ से रेवेन्यू तो आ ही जाएगा, फिर और बना लेंगे। अभी के लिए मैंने फंड जो है काफ़ी जल्दी ख़त्म कर दिए हैं, पाँच मिलियन का फंड मैंने ऑलमोस्ट ख़त्म कर दिया है। तो अभी यहाँ पे रात हो गई है तो लाइट वगैरह भी यहाँ पे ऑन हो गई है, और वैसे ये कस्टमर्स जा तो रहे हैं इधर, और इधर यहाँ पे कोई नहीं जा रहा। और इधर जो है यहाँ पे नीचे घास भी रह गई, इस घास को हटाऊँ। यहाँ पे भी जो है बढ़िया है ये बर्गर वाला CAFE, बैठने के लिए सही बना रखा है यहाँ पे। और इधर वॉशरूम के यहाँ पे तो जो है मैंने घास को हटा दिया, और वॉशरूम के यहाँ पे भी बैठने की जगह है, यहाँ पे क्यों बैठने की जगह है साइड में। इधर भी यहाँ पे लाइटें ऑन हो गई हैं, सही लग रहा है लाइट्स ऑन हो के भी। और जो मैं दूसरा HABITAT बना रहा हूँ उसमें क्या कर रहा हूँ कि सामने तो मैं ग्लास लगा रहा हूँ इधर की तरफ, और बाकी जगह मैं जो है प्रॉपर वॉल लगाने वाला हूँ, क्योंकि इसमें जो आने वाला है वो HIPPO टाइप का सा है और वो मेरे को खतरनाक लग रहा है। मुझे लगता है कि वो आराम से ग्लास को तोड़ सकता है, इसलिए जो है साइड में तो जो है बाउंड्री रहने देता हूँ, बाकी फ्रंट में ग्लास लगा देता हूँ। और उसने अगर ग्लास को तोड़ा तो मैं यहाँ पे जो है एक और लेयर बना दूंगा इलेक्ट्रिक फेंसेस की, जिससे कि वो ग्लास तक नहीं पहुँच पाएगा, वो ग्लास को तोड़ नहीं पाएगा। बाकी जो है अभी फंड्स कम पड़ गए हैं और ये दीवारें वगैरह जो है काफ़ी महंगी बन रही हैं। जैसे अभी थर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर है, और ये मैं स्टोन वाली वॉल बनाऊँ यहाँ पे, तो ये इसमें फ़िलहाल एक बन पाई और दूसरी नहीं बन पाई, दूसरी में जो है फंड कम पड़ गया। तो एक काम कर लेता हूँ, अभी मैं जो है ना देख लेता हूँ, क्या पता थोड़ा बहुत लोन वोन मिल जाए, मिल जाता है ऐसे बिजनेस के लिए तो, और अगर मिल गया तो मैं ले लेता हूँ एक बार जो है, और फिर इस वाले काम को कंप्लीट करता हूँ। तो ये है अपने PARK का स्टेटस, और यहाँ मिल तो रहा है, इस पे जो है मेरे को मिल रहा है पाँच लाख, इस पे एक लाख, यहाँ पे जो है पाँच मिलियन भी मिल रहा है, इधर तो ट्वेंटी मिलियन का भी मिल रहा है। अ, काफ़ी बड़ा अमाउंट है ट्वेंटी मिलियन का। ट्वेंटी मिलियन का ले लेता हूँ, अपना PARK जो है काफ़ी अच्छे से डेवलप हो जाएगा, और इसका इंटरेस्ट वैसे काफ़ी ज़्यादा है, तो ये काफ़ी कॉस्टली पड़ेगा, यहाँ से तो मेरे को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। फोर्टी परसेंट का इंटरेस्ट है, नहीं इतना ही नहीं लेता, सबसे कम इंटरेस्ट तो वैसे एक लाख वाले का, बट एक लाख में काम चलेगा नहीं, ये पाँच मिलियन वाला लेता हूँ। पाँच मिलियन में जो है बीस परसेंट का इंटरेस्ट है, ये ठीक है, इसको ले लेता हूँ। हो गया पाँच मिलियन का लोन अपना, और अब जो है ये वाला काम जल्दी से कंप्लीट करता हूँ।
ये होगी इसकी बाउंड्री कंप्लीट और अब जो है उन डायनासोर्स को मैं यहाँ पे भेजता हूँ, ये रेडी हैं, सारे के सारे ही रेडी हो गए हैं। COELODONTA सारे के सारे मुझे इसके अंदर भेजने हैं, बाकी एक रह जाएगा उसको दूसरे वाले के अंदर भेज दूंगा। और अब तो बैलेंस आ भी गया है, उसके लिए भी जो है बाकी और DINOSAUR मैं क्रिएट कर लूँगा, मतलब उसमें भी दस ही भेजूंगा। अभी ये दस तो एक तरह के हो गए हैं, इनको रिलीज़ करता हूँ इस वाले के अंदर। एक आ गया, दूसरा, तीसरा, तो ये दस के दस मैंने यहाँ पे रिलीज़ कर दिए हैं। और ये देखने में जो है काफ़ी ज़्यादा सही लग रहे हैं, तो ये अपने ZOO की जो है मेन अट्रैक्शन बन सकते हैं यहाँ की। और इधर GUEST को शायद सबसे ज़्यादा यही वाला पसंद आने वाला है STARTING में। बाकी इनके वाले HABITAT में भी पानी वगैरह तो है ही, और दो HABITAT अभी बन गए हैं और ये HABITAT काफ़ी बड़े हैं क्योंकि दस दस तो मैंने यहाँ पे जो है DINOSAUR अभी भेजे ही हैं और बाकी मैं बाद में और भी भेज दूंगा क्योंकि एरिया जो है काफ़ी सारा है। और इधर फूड के लिए आ रहा है तो इनके लिए भी जो है फूड के लिए लगा देता हूँ। फूड के लिए इनके लिए भी ट्रे अवेलेबल है और दो ट्रे लगा देता हूँ क्योंकि मुझे लगता है ये ज़्यादा खाना खाने वाले हैं, इसलिए दो ट्रे जो है सफिशिएंट रहेंगी। और ये क्या कर रहे हैं इधर, ये तो जो है ऐसी ज़मीन में से पता नहीं क्या निकाल निकाल के खा रहे हैं। बाकी इनके वेलफेयर का थोड़ा सा देखना पड़ेगा मुझे, अभी इनका वेलफेयर जो है ठीक नहीं है, वेलफेयर लो चल रहा है। तो अभी यहाँ पे जो है एक और HABITAT बना लेता हूँ इधर की साइड, और इसमें एक पानी का मुझे बनाना पड़ेगा अलग से। तो यहाँ पे मैंने दूसरा HABITAT बना दिया है, इसकी भी जो है मैंने बाउंड्री जो है ये वॉल वाली कर दी है और सामने ग्लास वाली कर दी है, और इसकी एक बाउंड्री तो मैंने जो है कॉमन कर दी इन दोनों हैबिटेट्स के बीच में। और ये वाला HABITAT मैंने ज़्यादा बड़ा बनाया नहीं क्योंकि यहाँ पे अभी मैं जो है ना दो दो ही भेजने वाला हूँ, मतलब दो मेल और दो फीमेल। तो इस वाले HABITAT को ज़्यादा बड़ा बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो DINOSAUR मैं इसमें भेजने वाला हूँ मेरे को नॉर्मली लग रहा है, मतलब ठीक है। और एक बार ZOO में ये वाला DINOSAUR आ जाए और ज़्यादा पॉपुलर हुआ तो फिर इसका HABITAT जो है बड़ा बना दूंगा या फिर इसको दूसरे HABITAT में शिफ्ट कर दूंगा। अभी फ़िलहाल के लिए तो दो दो ही इसकी क्वांटिटी कर लेता हूँ। अभी ये सिर्फ एक बन रखा है और यहाँ पे एक और बनाने पे लगा देता हूँ और दो फीमेल हो जाएंगी, तो ये टोटल चार हो जाएंगे। चार हो गए रेडी, बस इन्हें सेलेक्ट करके अब रिलीज़ करना है इनके वाले HABITAT में, जो इनके लिए मैंने HABITAT बनाया है ये वाला। और इनके यहाँ पे आने पे जो है बारिश भी आने लगी है। और यहाँ पे जो है ये तो मेरे को DINOSAUR की कैटेगरी का लग रहा है, बट जो इसके साथ में मैंने छोड़ा है HIPPO टाइप का सा, वो मेरे को DINOSAUR की कैटेगरी का नहीं लग रहा। तो यहाँ पे जो है खाली डायनासोर्स का ही नहीं है, इसमें PREHISTORIC में जो है सारे ही ANIMALS हैं जो भी पहले EXTINCT हो चुके हैं और जिनके भी REMAINS मिलते हैं, तो उन सारे ANIMALS को ही यहाँ पे लैब में क्रिएट किया जा सकता है और इस वाले ZOO में रखा जा सकता है। तो DINOSAUR के अलावा भी काफ़ी सारे ANIMALS हैं जो EXTINCT हुए थे, तो वो सारे के सारे ANIMALS मैं जो है इस वाले ZOO में ला सकता हूँ लैब में क्रिएट करके। तो ये ZOO जो है काफ़ी ज़्यादा यूनिक रहने वाला है क्योंकि ऐसे ANIMALS इस ZOO में आने वाले हैं जो EXTINCT हो चुके हैं और लैब में बनाए हुए हैं। बाकी इन चारों को मैंने यहाँ छोड़ा था, चार थे, ये तीन हैं, एक किधर भाग गया, एक यहाँ पे आके सो गया है पेड़ के नीचे। इसने सही ठिकाना ढूंढा है पेड़ के नीचे शेडो में आके सोने के लिए। तो इनके लिए जो है शेल्टर लगाना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इन्हें आराम करने के लिए शेडो में जाना पड़ रहा है पेड़ के नीचे, धूप में आराम नहीं कर रहे। तो एक तो पहले इनका खाने का लगाऊं और पानी का बनाऊं। पानी का बनाने के लिए तो एक यहाँ पे इधर की साइड बना देता हूँ। पानी का तो इतना काफ़ी रहेगा। और ये पानी जो है वैसे साफ़ है, बिल्कुल क्लियर है एकदम पानी। पानी का इनका हो गया। और खाने के लिए जो है फूड ट्रे लगा देता हूँ। फूड ट्रे का यहाँ पे आ रहा है वैसे ऑप्शन, खाने के लिए फूड ट्रे हो गई ये वाली, और दो लगा देता हूँ इनके लिए भी। और एक इनके लिए लगाना है अब शेल्टर। और वैसे एनरिचमेंट के आइटम भी हैं काफ़ी सारे। एनरिचमेंट में के आइटम में ये फ्रोज़न फ्रूट ब्लॉक भी है, ये भी रख देता हूँ इनके एनरिचमेंट के आइटम में। एक ये दूसरे वाला है और एक ये पम्पकिन है, तो ये एक डंग बीटल नेस्ट है, ये भी रख देता हूँ। ये तो मेरे को लग रहा है मैंने गलत रख दिया, इसके अंदर क्या है ये, तो बीटल्स हैं इसके अंदर, वो अंदर लेके जा रही थे कुछ यहाँ पे। और ये जो है टर्माइट का है, टर्माइट माउंट जो होता है, जो टर्माइट बना लेती है, छोटा सा मिट्टी का पार्ट, वो है ये। बाकी फ्रोजन आइस ब्लॉक है, इसके अंदर फ्रूट्स जो है फ्रोजन आइस में रखे हुए हैं। और अब इनके लिए एक शेल्टर लगा देता हूँ। और शेल्टर मैंने जो ये वाला लगाया था, यही सोच रहा हूँ ऐसा ही मैं उनके में भी लगा दूँ। और इनका खाना ख़त्म हो चुका है, तो इनके खाने के लिए भी जो है आने लग गया है यहाँ पे एरर। खाना इनका रिफ़िल कर देता हूँ, खाना इसका रिफ़िल कर दिया। इनके में वैसे खाने का मैंने यहाँ पे लगाया था, इन्होंने भी सारा खाना खा लिया, इनका भी जो है खाना रिफ़िल कर देता हूँ। तो इनका भी खाना रिफ़िल हो गया। यहाँ पे जो है इन्होंने तो अभी खाया नहीं है। ये कोई रोक वाला भी है, ये भी मैं लगा सकता हूँ यहाँ पे, सही लग रहा है ये भी। इसमें दो तो आ ही जाएंगे और यहाँ पे जो है चार हैं, तो ऐसे दो लगा देता हूँ। और इसके साथ वाले में ये एक तो टेंट वाला शेल्टर है और एक ये वुड वाला है, ये भी जो है वुड वाला है, एक ये वाला भी है। ये तो इतना सही नहीं लगेगा, टेंट वाला लगा देता हूँ। और टेंट वाला जो है एक से काम चल जाएगा या नहीं चलेगा, एक में कितनी जगह है, एक में पाँच की जगह दिख रही है मेरे को, तो एक से तो काम चलेगा नहीं। यहाँ पे जो है दो लगा देता हूँ, तो एक यहाँ पे लगा दिया, एक यहाँ पे लगा दिया, दोनों के बीच थोड़ा डिस्टेंस है। और बाकी अभी जो है बेसिक काम तो कंप्लीट हो गया है। इन्होंने फिर से खाना खा लिया है। यहाँ पे खाने का जो है मैसेज आ रहा है, ये तो जो है काफ़ी ज़्यादा खाते हैं, मतलब ये दो ट्रे बिल्कुल साफ़ कर चुके हैं और ये तीसरी ट्रे इन्होंने साफ़ किया है। इनके खाने की कंजप्शन तो काफ़ी ज़्यादा है। और वैसे ये यहाँ पे अभी नॉर्मली घूम रहे हैं, अभी तो कोई इशू नहीं है। बाकी जब ना थोड़ा सा ZOO अब चलना शुरू होगा तब पता चलेगा इशू क्या क्या आते हैं और क्या क्या नहीं आते। बाकी अभी जो है ZOO का पहला दिन ही है और काफ़ी सारा मैंने खर्चा कर दिया है, तो अभी थोड़ी देर ZOO को चलने देते हैं और यहाँ से प्रॉफिट आने देते हैं। और वैसे अब जो है विजिटर्स तो काफ़ी सारे आने लग गए हैं, अच्छी खासी भीड़ हो गई है। तो अपना ZOO मेरे को लग रहा है धीरे धीरे पॉपुलर होने लग गया है। तो अभी क्या है, अभी आज के लिए तो ZOO को ऐसे ही चलने देता हूँ और यहाँ पे देखता हूँ कोई इशू आता है या नहीं आता। कोई इशू आएगा तो फिर उसको जो है रिजॉल्व करेंगे। बाकी यहाँ पे लाइटें वगैरह ये मुझे एक्स्ट्रा लगानी पड़ेंगी क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा अंधेरा लग रहा है मेरे को। और बाकी नेक्स्ट वीडियो में ये सारा काम भी जो है कंप्लीट करेंगे, लाइट वगैरह लगाने का यहाँ पे, और थोड़ा सा डेकोरेशन वगैरह एक्स्ट्रा और करनी है मेरे को। बाकी आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।